साथियों, सामान्य विभाग जो फ़र्स्ट ग्रेड एग्जाम हुआ था उसका जो sanskrit का पेपर है चौदह अक्टूबर 2022 को हुआ था और उस पेपर की जो आंसर की है चौबीस नवंबर 2022 को जारी की गई है। और ये जो संपूर्ण पेपर है डेढ़ सौ क्वेश्चंस का, इनको, इन क्वेश्चनों को हम आज हल करने वाले हैं। तो साथियों आप बने रहिए हमारे साथ। जी हाँ साथियों, नमस्कार, आप सभी का हमारे अपने YouTube channel smart classes 2.0 में हार्दिक स्वागत है। साथियों शुरू करते हैं आज के जो क्वेश्चन हैं उनको। तो पहला जो क्वेश्चन है इसमें बताया है हर्षचरितम वर्तते। तो हर्षचरितम वर्तते यानी हर्षचरित्र है, हर्षचरित क्या है? तो साथियों बताना है, महाकाव्य है, खंडकाव्य है, कथा है, आख्यायिका है। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा आख्यायिका। फिर आगे क्वेश्चन है, एसु सुमेलितम नास्ति, इनमें सुमेलित नहीं है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा? अनुबुभुक्षु द्वितीय तत्पुरुष है उसमें, अश्वघास है षष्ठी तत्पुरुष है, अधर्म जुगुप्सु द्वितीय तत्पुरुष है, या तरंगा पत्रस्थ है पंचमी तत्पुरुष। क्या होगा इसका राइट आंसर कि जो सुमेलित नहीं है वो बताना है। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा तीसरा, ये सुमेलित नहीं है। आगे क्वेश्चन है तीसरा, निम्नलिखित में निम्नलिखित में केंतुम इस वर्ग में सम्मिलित भाषा है। केंतुम इस वर्ग में जो भाषा सम्मिलित है वो बतानी है कि ये जो केंतुम है ये किस वर्ग की भाषा में सम्मिलित है, फारसी भाषा में, sanskrit भाषा में, हिंदी भाषा में या लैटिन भाषा में। तो साथियों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा लैटिन भाषा। ये जो केंतुम है ये लैटिन भाषा का शब्द है। आगे क्वेश्चन नंबर चार है, चौथा क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान की यानी शिक्षा मनोविज्ञान के संदर्भ में नीचे लिखे गए जो ऑप्शन है इनमें उचित कथन बताना है। ये इसका राइट मतलब ये हिंदी अनुवाद है। तो चौथा क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर बताना है कि शिक्षा मनोविज्ञान के संदर्भ में जो नीचे लिखे गए हैं उनमें उचित कथन बताइए। तो क्या होगा साथियों? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसका राइट आंसर आप बताइए। तो साथियों ये पहला है, ये सही हो जाएगा। एतत् एकम विकासशीलम प्रगतिशीलम व विज्ञानम अस्ति, यानी यह एक विकासशील या प्रगतिशील विज्ञान है। आगे क्वेश्चन नंबर पाँच है, पा धातोः पीबतम इति रूपम कस्मिन् लकारे भवति। मतलब यह है कि पा धातु है वो पा धातु का जो पीबतम शब्द बना है ये ऐसा रूप किस लकार में होता है? तो पांचवें का ऑप्शन बताना है, लिट लकार होगा या लोट लकार होगा या लंग लकार होगा या विधिलिंग लकार। तो साथ ही इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा लोट लकार, पीबतम।
आगे क्वेश्चन नंबर छः है, प्रत्यय दृष्टया असंगतम विकल्पम अस्ति, यानी प्रत्यय इसको देखकर जो असंगत विकल्प है वो बताना है प्रत्यय में, तो कौन सा इसमें असंगत है वो बताना है। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है ये मतियान, अणियान, पठियान, ये ये सुन प्रत्यय है, ये गलत है। बाकी जो पचतितराम प्रशस्यतर है, आड़ेतर है, ये तरफ प्रत्यय है, ठीक है, क्योंकि तरफ प्रत्यय में क्या होता है कि धातु के साथ ये धातु के साथ है ना, जो ये तितराम लगाए <clears throat> ये तर तरम तरम ये धातु के साथ है ना ये लगाए, तो इस वजह से ये हो गया पचतितराम। और ये दो नंबर और चार नंबर ये भी सही है। आगे क्वेश्चन नंबर सात है, नाट्य मंडपस्य वेदिका वेदिका रक्षणे ब्राह्मणा नियुक्त है, यानी नाट्य मंडप के वैदिक, नाट्य मंडप की वैदिक रक्षण में ब्राह्मण नियुक्त होते हैं। तो कौन से ब्राह्मण नियुक्त होते हैं? मित्र, वरुण, अग्नि, आदित्य। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों? इसका राइट आंसर वो हो जाएगा अग्नि ही। <clears throat> आगे क्वेश्चन नंबर है आठ, आठवां क्वेश्चन है, रामायण कांड के अनुसार कथानक देखकर किम अनुचितम वर्तते, यानी कौन सा अनुचित है ये बताना है कथानक। तो बालकांड है, इसमें स्वतंत्र सर्ग बताए हैं और राम बला अतिबला विद्याम प्राप्नोति। फिर आगे दूसरा है किष्किंधा कांड, जिसमें सड़सठ सर्ग बताए हैं, पंपा सरोवर वर्णनम है। तीसरे में सुंदरकांड है, अड़सठ सर्ग, सागर सेतु बंधनम। चौथे में उत्तरकांड है, एक सौ ग्यारह सर्ग, पौराणिक आख्यानानी। यानी इनमें जो अनुचित यहाँ पे देखा ना किम अनुचितम वर्तते, यानी जो अनुचित है रामायण कांड के अनुसार वो बताना है। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है आठवें का वो तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा सुंदरकांड। सुंदरकांड में अड़सठ सर्ग है, सागर सेतु बंधनम, ये अड़सठ सर्ग है यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन ये सागर सेतु बंधनम इसका मतलब ये नहीं है वर्णन। आगे इसमें क्वेश्चन नंबर नौ है, अधोलिखितेषु कस्याम अवस्थायाम अन्वेषण प्रशिक्षण मॉडल अंतर्गते सिंटेक्स इत्यस्य प्रासंगिक चरणानां पृथक्करणं तथा च संबंध हेतुः परिकल्पना क्रियते। कहने का मतलब ये है कि नीचे लिखे गए विकल्पों में किस विकल्प में, यानी किस विकल्प में या किस अवस्था में अन्वेषण प्रशिक्षण मॉडल के अंतर्गत सिनेटिक्स ऐसा प्रसंग, ऐसा प्रासंगिक चरण है वो पृथक, ऐसा प्रासंगिक चरण और पृथक्करण सम, का संबंध और हेतु परिकल्पना किया जाता है। तो इसका राइट आंसर बताना है साथियों नौवें क्वेश्चन का। तो इसका राइट आंसर है वो है चार नंबर, गणनायाः एकत्रीकरणम, यानी गणना का एकत्रीकरण करना या आंकड़ों का एकत्रीकरण करना, प्रयोगम यानी और प्रयोग करना। आगे क्वेश्चन नंबर दस है, दसवां जो क्वेश्चन है इसमें है, व्रजंति ते मूर्धियः पराभवनम भवन्ति मायावीसु ये न मायिनः अस्मिन् पदे किम छंदम, यानी छंद बताना है कि इसमें कौन सा छंद है। तो साथियों बताइए, वसंत होगा, द्रुत विलंबित होगा, वसंत तिलका होगा या मंदाक्रांता होगा। तो साथियों दसवां क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा वसंत। वसंत जो छंद है इसका जो लक्षण है वो है जतौ तु वसंत मुदिरितम जरौ, इस प्रकार से होगा। तो ये बारह वर्णों का जो छंद है वर्णिक छंद है, इस हिसाब से इसमें हो जाएगा। फिर आगे ग्यारहवा क्वेश्चन है, न खलु न खलु बाणः सनिपात्यो अयम अस्मिन् इत्यस्मिन् वाक्ये खलु अव्ययस्य प्रयोग किम कस्मिन् अर्थे कृतम, यानी जो ये सूक्ति दी हुई है यहाँ से यहाँ तक की, इसमें इस वाक्य में खलु अव्यय है, इस खलु अव्यय का प्रयोग किस अर्थ में किया गया है ये बताना है। तो ग्यारहवें का जो राइट आंसर है साथियों वो हो जाएगा अनुनय अर्थ में, पहला ऑप्शन है ये राइट हो जाएगा अनुनय अर्थ में। आगे क्वेश्चन नंबर बारहवा देखते हैं। बारहवा क्वेश्चन है, इदम शब्दस्य पुल्लिंग प्रथमा बहुवचने रूपम स्यात्, यानी इदम शब्द की पुल्लिंग प्रथमा बहुवचन रूप होगा इदम शब्द का। तो क्या होगा साथियों, तो बारहवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बताना, ईमानी होगा, इमे होगा, इमाह होगा या ईमान होगा। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा इमे। आगे क्वेश्चन नंबर तेरहवा है, जाति विशिष्ट व्यक्तौ संकेत ग्रहम के मन्यन्ते, यानी जाति विशिष्ट व्यक्तौ संकेत ग्रह क्या माना जाता है। तो क्या होगा साथियों इसका राइट आंसर, मीमांसकः, न्यायिकः, व्याकरणः, बौद्धः। तो इसका राइट आंसर है तेरहवें का वो हो जाएगा दो नंबर न्यायिकः। आगे क्वेश्चन नंबर चौदह है, माणवकम पंथानम पृच्छति रेखांकित पदस्य क्रम संज्ञा विधायक सूत्रम अस्ति, यानी जो क्रम संज्ञा होगी द्वितीय विभक्ति होगी, इसमें जो विधायक सूत्र है तो वो कौन सा विधायक सूत्र लगा है पंथानम में। तो साथियों इसका जो राइट आंसर वो बताना है, तो इसमें हो जाएगा कर्तुरिप्सितम तमम, ठीक है, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। आगे क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा है, प्रत्यय दृष्टया सुमेलितम विकल्पम वर्तते। तो साथियों प्रत्यय को देखकर सुमेलित विकल्प ढूंढना है, यानी सुमेलित विकल्प वो बताना है। तो पंद्रहवें का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पहला गलेयम सख्यम तक्यम, इनमें यत प्रत्यय है, ये सुमेलित विकल्प है।
फिर आगे क्वेश्चन नंबर सोलहवा देखते हैं। साथियों ये जो आरपीएससी के द्वारा जो जारी आंसर की है उसके अनुसार बताया जा रहा है, हमारी तरफ से किसी भी प्रकार का इसमें कोई परिवर्तन या संशोधन नहीं किया गया है। जो आरपीएससी ने बताया है उसी आधार पर हम आपको बता रहे हैं कि किस क्वेश्चन का आंसर आरपीएससी ने कौन सा माना है, कौन सा विकल्प माना है। आगे क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं। निम्नलिखित में का है, यानी निम्नलिखित में का का संप्रत्यय है जिन पियाजे इत्यस्य संज्ञानात्मक विकासेन संबंध नास्ति। यानी निम्नलिखित में कौन सा संप्रत्यय जिन पियाजे इस संज्ञानात्मक विकास के संबंध में नहीं है? तो कौन सा नहीं माना है जिन पियाजे ने, तो वो बताना है। स्कीमा को नहीं माना, आत्मसात करनम नहीं माना, समाविष्टीकरणम नहीं माना या सामान्यीकरणम नहीं माना। <clears throat> तो साथियों साथियों जो ये सोलहवां क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो चार नंबर को माना है सामान्यीकरणम। आगे क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सांख्य दर्शने कति विकाराः केचित् ते, यानी सांख्य दर्शन में कितने विकार और कौन से विकार हैं ये बताना है सत्रहवें में। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है सत्रहवें का वो हो जाएगा चार नंबर, षोडशकस्तु विकाराः पंच महाभूत एकादश दशेन्द्रियाणि च। आगे क्वेश्चन नंबर अठारह है, अधोलिखितेषु वाक्येषु शुद्धम वाक्यम चिन्वन्तु, यानी नीचे लिखे गए वाक्यों में शुद्ध वाक्य चुनो। तो अठारहवा है, इसमें शुद्ध वाक्य वो बताना है क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है अठारहवें में चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा क्रोसेन अनुवाको अधित है। फिर आगे क्वेश्चन है उन्नीसवा, तर्क भाषानुसारेण संज्ञा संज्ञी संबंध प्रति इति कथ्यते, यानी तर्क भाषा के अनुसार संज्ञा संज्ञी संबंध में प्रति इति प्रति ऐसा कहा जाता है। तो किसे कहा जाता है? तो साथियों इसका राइट आंसर उन्नीसवें का वो हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन उपमिति। आगे क्वेश्चन नंबर बीसवां है, इत्थं भूत लक्षणे इतस्य उदाहरणम वर्तते, यानी इत्थं भूत लक्षणे, यानी इत्थं भूत लक्षणे ये जो उदाहरण है ये किसका है? तो इसमें जो ऑप्शन बताना है, मतलब इत्थं भूत लक्षण के अनुसार जो ये चार उदाहरण दिए हैं इनमें से कौन सा इसके संबंध में सही होगा? तो पुत्रेण हर्ष है, साधु भवानास्ताम, आकृत्या सूर है, सुखेन याति। तो इसका राइट आंसर है बीसवें का वो हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन आकृत्या सूर है, क्योंकि इसमें लक्षण के अनुसार ही मतलब जो है वो कारक के कारक में बताया जाता है तृतीय विभक्ति के अनुसार कि आकृति के अनुसार इसमें लक्षण के अनुसार बताया जाता है।
आगे क्वेश्चन नंबर इक्कीसवा है, लभंताम पदे कः लकारः अस्ति। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? लट लकार, लोट लकार, लिट लकार या विधिलिंग लकार। तो साथियों इक्कीसवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर वो हो जाएगा लोट लकार। आगे क्वेश्चन नंबर वधु इति रूपम भवति। तो क्या होगा इसका बाईसवें का राइट आंसर? तो साथियों इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन, प्रथमा एक वचन द्वितीय बहुवचने च, यानी प्रथमा एक वचन हो जाएगा वधु और द्वितीय बहुवचन भी वधु हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर तेईस है, याज्ञवल्क्य स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति है आचार आचार अध्याय संदर्भे समुचितम कथनम वर्तते, यानी याज्ञवल्क्य स्मृति के आचार अध्याय के संदर्भ में समुचित कथन है वो बताना है। तो साथियों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ए बी सी में से, यानी चार ऑप्शन है इनमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है तेईसवें का वो हो जाएगा आचार अध्याय त्रयोदश प्रकरणानि सन्ति। आगे क्वेश्चन नंबर है चौबीस, गुरोराज्ञा इत्यस्य संधि विच्छेदः निर्णय, यानी गुरोराज्ञा में जो संधि विच्छेद है वो करना है। तो क्या होगा इसका राइट आंसर चौबीसवें का? तो साथ ही चौबीसवें का जो राइट आंसर है वो चार नंबर को माना है गुरु आज्ञा। ऋतु संधि के अनुसार गुरु आज्ञा, गुरु आज्ञा, विसर्ग संधि में चलता है ये रूप। आगे क्वेश्चन पच्चीसवा है, विश्वनाथ अनुसारम रसो वर्तते, यानी विश्वनाथ के अनुसार रस बताए हैं। जो साहित्य दर्पण पुस्तक है विश्वनाथ कृत, उसमें बताया है रस कितने हैं तो वो बताना है। ज्ञाप्य यानी रस है विश्वनाथ के अनुसार ये है, ज्ञाप्य है, नित्य है, कार्य है, अलौकिक है। क्या होगा इसका राइट आंसर पच्चीसवें में? तो साथियों इसका राइट आंसर है पच्चीसवें का वो हो जाएगा चार नंबर अलौकिक है। आगे क्वेश्चन नंबर है छब्बीसवां, एसु विकल्पेषु असंगतम विकल्पम चिन्वन्तु, यानी इन विकल्पों में असंगत विकल्प चुनो। तो साथियों छब्बीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है वो चार नंबर को माना है अप्रसक्तस्य दर्शनम लोप संज्ञा, यानी अप्रसक्तस्य दर्शनम ये लोप संज्ञा का सूत्र है। ये बात बिल्कुल ही असंगत है <clears throat> क्योंकि अदर्शन लोप होता तो वो होता, ठीक है। आगे इसमें क्वेश्चन है सत्ताईसवां, ध्वन्यालोकानुसारेण को अर्थ है प्रमदालावण्य वद विभाति, ठीक है। तो इसका जो अर्थ है यानी ये जो बताया है सत्ताईसवें में, इसका राइट आंसर बताना है कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा कौन सा ऑप्शन इसका राइट होगा। तो इसका राइट ऑप्शन है वो है प्रतीयमानार्थ है। यहाँ पर पूछा को अर्थ है तो प्रतीयमानार्थ है। आगे क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, अट्ठाईसवां जो क्वेश्चन है वो है अट्ठाईसवें क्वेश्चन में संधि दृष्टया अनुचितम सुमेलनम वर्तते, यानी संधि को देख कर अनुचित सुमेलन है वो बताना है। तो अनुचित क्या है साथियों अट्ठाईसवें में? वो है तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा वणिगस्ति जलाम जसवंती, <clears throat> ये सुमेलित नहीं है, अनुचित है। ठीक है, आगे क्वेश्चन नंबर उनतीस है, मधु शहद इत्यस्य प्रथमा विभक्ति बहुवचनम रूपम अस्ति, यानी मधु जिसको शहद कहा जाता है ये जो है वो प्रथमा विभक्ति बहुवचन में रूप क्या होगा इसका? तो मधु का <clears throat> जो बताना है साथियों क्या होगा, मधुनी होगा, मधुनी या मधुनी या मधुनः, क्या होगा इसका राइट आंसर उनतीसवें का? इसका राइट आंसर है वो तीन नंबर हो जाएगा मधुनी, प्रथमा विभक्ति बहुवचनम मधुनी। आगे क्वेश्चन नंबर तीस है। तीसरा जो क्वेश्चन है इसमें है षष्ठोटी इत्यस्य सूत्रस्य उदाहरणम अस्ति, यानी षष्ठोटी है यह जो सूत्र है यह इस सूत्र का उदाहरण बताना है। तो क्या है, तत्शरीरम आच्छादयति शिव छाया स्वच्छंद है। क्या होगा साथियों इसका राइट आंसर तीसवें का? तो इसका राइट आंसर है वो एक नंबर हो जाएगा तत्शरीरम, ये हो जाएगा तीसवें का राइट आंसर। एक सेकंड साथियों इसको हाँ आगे क्वेश्चन नंबर साथियों इकतीसवां देखते हैं। इकतीसवां क्वेश्चन है अयम स रसनोत्कर्षि पिनस्तन विमर्दनः नाभ्युरुजघनस्पर्शी निवि विसर्जनः करः इति उदाहरणमस्ति। यह उदाहरण है। तो साथियों बताना है यह उदाहरण किस प्रकार का है। तो साथियों इकतीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा एक नंबर अप्रांग गुणीभूतम व्यंग्यस्य। आगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, अधिकरणे अभिव्यापकस्य आधारस्य उदाहरणम वर्तते, यानी अधिकरण में अभिव्यापक अभिव्यापक अस्य अभि अधिकरण में अभिव्यापक है, इसका आधार का उदाहरण है। तो बताना है साथियों अधिकरण में अभिव्यापक का आधार क्या है? तो मोक्ष इच्छा अस्ति, सत्सु तिष्ठ तिष्ठतसु असंतस्तरन्ति, सर्वस्मिन् आत्मा अस्ति, राम है कटे आस्ते। क्या होगा साथियों बत्तीसवें का राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, सर्वस्मिन् आत्मा अस्ति। आगे क्वेश्चन नंबर तैतीस है, उछलद भूरी किलाल है सुशुभे वाहिनी पति ही इत्यत्र कः अलंकार है अस्ति। साथियों अलंकार बताना है तो पैंतीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर होगा चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा समासोक्ति, ये अलंकार हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, स्वर संधि दृष्टया एसु किम संगतम किम असंगतम वर्तते, यानी स्वर संधि में जो असंगत है वो बताना है। तो साथियों क्या होगा इस चौंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर? ये हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन, पप्पावसावह्य बालावतर तुल्यास्यत्र दीर्घ संधि। आगे क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, अधोलिखितेषु का एकादश अक्षरावृत्ति ही नास्ति, यानी जो नीचे लिखे गए इनमें किसमें एकादश अक्षर वृत्ति यानी ग्यारह अक्षरों की वृत्ति नहीं है। तो साथियों कौन सा छंद होगा पैंतीसवें में? तो साथियों इसका राइट आंसर है पैंतीसवें का वो चार नंबर हो जाएगा वसंत, क्योंकि वसंत में बारह वर्णों की वृत्ति होती है और रथोदत्ता उपेंद्र वज्रा शालिनी इनमें ग्यारह वर्णों की अति जो वृत्ति है वो बताई गई है। आगे क्वेश्चन है छत्तीसवां। छत्तीसवां क्वेश्चन है, समास दृष्टया असंगतम विकल्पम चिन्वन्तु, समास देखकर असंगत विकल्प चुनो। नवावतारः कर्मधारे अनुवर्णान्तम अव्ययीभाव उत्काकुत बहुव्रीहि नहीं कहा नहीं तत्पुरुष। तो साथियों क्या हो जाएगा इस छत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन, नहीं कहा नहीं तत्पुरुष है जो असंगत विकल्प है। बाकी संगत जो विकल्प है वो नवावतार है कर्मधारी, ये सही है, अनुवर्णान्तम अव्ययीभाव है, उत्काकुत बहुव्रीहि है, ये हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन में असंगत का पूछा है तो हम चार नंबर ऑप्शन को ही राइट मानेंगे। आगे क्वेश्चन है सैंतीसवां, अंगिरः इति संबोधनम अस्ति, अंगिर ऐसा संबोधन है, तो ऐसा किसका संबोधन है, किसके लिए कहा जाता है अंगिरह? तो साथियों इसका राइट आंसर इंद्रस्य विष्णोः प्रजापतेः अग्नेः, इनमें से एक होगा। तो साथियों वो होगा चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा अग्नेः, अंगिरः अग्नि इति कथ्यते। आगे षण्मुखः इत्यस्य पदस्य संधि नाम किमस्ति? षण्मुख है इस पद का संधि नाम क्या होगा, क्या है? तो साथियों षण्मुखा है तो इसमें स्तुत्व संधि होगी, जसत्व होगी या अनुनासिक या स्तुत्व, क्या होगी साथियों? अड़तीसवें की, अड़तीसवें में जो संधि है वो ये हो जाएगी तीन नंबर अनुनासिक संधि। अड़तीसवें में तीन नंबर मानिए साथियों। आगे क्वेश्चन है उनचालीसवां, निम्नलिखितेषु कः कक्षायां सहयोगिनम अधिगम प्रयोगे बाधको नास्ति। यानी निम्नलिखित में से नीचे जो लिखे गए हैं इनमें से किस कक्षा में सहयोगी सहयोग सहयोगीन अधिगम प्रयोगी, सहयोग रूप में जो सीखना है उसका प्रयोग में बाधक नहीं है, यानी सहयोगीन अधिगम में जो प्रयोग होगा उसमें बाधक नहीं है, वो बताना है उनचालीसवें क्वेश्चन में। तो इसका जो राइट आंसर है वो बताना है कौन सा ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। तो इसका राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा चार नंबर, ये हो जाएगा प्राधिकरणा नाम सहयोग है। आगे क्वेश्चन नंबर चालीस है, समास समानेन वो हविषा जुहोमी इति मंत्र मंत्र अंशः प्राप्यते। तो जो ये समानेन वो हविषा जुहोमी ये जो मंत्र है, यह मंत्र किस अंश से प्राप्त होता है, यानी ये कहाँ से निकला है, कौन से सूक्त से निकला है, तो बताना है। अग्नि सूक्त में, संज्ञान सूक्त में, विष्णु सूक्त में, पुरुष सूक्त में। तो बताना है साथियों कौन सा ऑप्शन है इसका राइट हो जाएगा। चालीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, संज्ञान सूक्त का ये मंत्र है समानेन वो हविषा जुहोमी। आगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन यानी इकतालीस है, एसु कतमा विशेषता निर्मितवादी रचनावादी कक्षा कक्ष से नास्ति। तो साथियों इसमें कितनी विशेषता निर्मितवादी या रचनावादी कक्षा कक्ष की नहीं है, ठीक है। तो साथियों बताना है इकतालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर है इकतालीसवें क्वेश्चन का वो हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन। यह एका निश्चिता पाठ्यचर्या एवं मान्या भवति तस्यैव सम्यक्तया पालनं भवति। एक निश्चित पाठ्यचर्या ही मान्य होती है, उसके अनुसार ही सम्यक पालन होता है। आगे क्वेश्चन नंबर बयालीस है, महाकवि नाम नामना सह तेषाम उपनाम सुमेलित। यानी महाकवियों के नाम के साथ उनका उपनाम है वो भी लिखना है, यानी सुमेलित करना है। तो साथियों तो इसमें क्या होगा, बयालीसवां जो क्वेश्चन है, कालिदास, घंटा, भारवी, तुरंग, माघ है, आत्पात्रम, बाण है, दीपशिखा। तो इसका जो राइट आंसर है वो बताना है साथियों क्या होगा, इसमें मिलान वाला है। तो क्वेश्चन ये देख लेते हैं यहाँ पर बयालीसवें में बताइए आप क्या होगा इसका राइट आंसर। तो साथियों इसमें बयालीसवें में है वो ये हो जाएगा कालिदास है वो दीपशिखा हो जाएगा, भारवी माघ है वो घंटा माघ हो जाएगा, ठीक है। भारवी है वो आतपत्रम हो जाएगा, बाण है वो तुरंग हो जाएगा। तो इसमें ए में एस आ रहा है, तो ए में एस कहाँ पे, इन दो में है। फिर बी में आर आ रहा है तो बी में आर ये हो जाएगा, यही कट रहा है, दो नंबर ऑप्शन हो जाएगा। फिर आगे भी मिलाते तो घंटा माघ, सी में पी आ रहा है, सी पी, बाण में तुरंग आ रहा है, डी क्यू, तो ये अपना दो नंबर ऑप्शन है, ये राइट हो गया। आगे क्वेश्चन नंबर है तैंतालीस, तैंतालीसवां क्वेश्चन है साथियों, असमीचीनम युग्मम विचिनुत, यानी जो समीचीन जो सही युग्म नहीं है उनको चुनना है। तो भुजंग प्रियताम चतुर्भिर्यकार है, तो इसमें भुजंग प्रियता में बारह वर्ण होते हैं, ठीक है। उपजाति में ग्यारह वर्ण होते हैं, ये बारह बता रखा है तो यही हो जाएगा। द्रुत विलंबित माह है नभव भरव, इसमें भी बारह वर्ण होते हैं, सही है। मालिनी न न म ये ये होते हैं, मालिनी भोगिलो के पंद्रह वर्ण होते हैं। और उपजाति का आपको पता ही है, अनंतरोधि ऋतुलक्षण भाज उपाधि ये उपादौ यदि औपजाति यस्तः इत्थं किलनासोपि मिश्रितासो वदन्ति जतिस्मेव नाम, इस प्रकार से वो उपजाति का है <clears throat> वो हो जाएगा। तो इसमें जैसे ग्यारह वर्ण होते हैं उपजाति का, मैंने शायद ये उदाहरण बता दिए, ठीक है, क्योंकि <clears throat> इसका जो लक्षण है वो इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा का होता है, तो मैंने ये उदाहरण बता दिया, गलती से लक्षण बताना था। तो इसमें जो बताया है कि जो समीचित नहीं है <clears throat> वो बताना है। तो तैंतालीसवें में जो समीचीन नहीं है वो है ये उपजाति, क्योंकि इसमें ग्यारह वर्ण होते हैं और यहाँ बारह वर्ण बताए हैं। आगे क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, जो समी समीचीन यानी जो सही नहीं है वो चुनना है। रुच्यार्था नाम प्रियमाण है, तो ये जो चतुर्थी विभक्ति है इसमें बताया गया है कि जो सही नहीं है वो बताना है चौवालीसवें में। तो रुच्यार्थ नाम प्रियमाण है, चतुर्थी विभक्ति होनी चाहिए, तो चतुर्थी है इसमें। यतश्च निर्धारण छात्रेषु रमेश है श्रेष्ठ है, यतश्च निर्धारण षष्ठी विभक्ति सही है, <clears throat> षष्ठी सप्तमी जो भी है सप्तमी हो जाएगी इसमें, ठीक है। फिर आगे भुआ है प्रभुआ है पंचमी के अनुसार हो जाएगा इसमें, <clears throat> प्रभवती ये आ रहा है, ठीक है। जनी कर्तु प्रकृति ब्राह्मण प्रजा प्रजायंती, जनी कर्तु प्रकृति, प्रकृति से जो मतलब उत्पन्न होता है उसके अर्थ में होना चाहिए था, यहाँ पर ब्राह्मण है प्रजा प्रजायंती ये हो गए, तो ये इसमें चार नंबर ऑप्शन है, ये मान लिया जाएगा। कौन सा क्वेश्चन है? चौवालीसवां, चौवालीसवां आर पी एस सी ने माना है, चार नंबर ऑप्शन ही माना है। चौवालीसवां जो क्वेश्चन है कि सुमिलित नहीं है वो है जनी कर्तु प्रकृति ये। आगे क्वेश्चन है पैंतालीस, पैंतालीसवां क्वेश्चन है साथियों, इसमें बताया है निम्नलिखितया शिक्षण अधिगम सामग्र्याः सूच्याः तस्य प्रकारेण सह मेलनं करणीयं, यानी सुमेलित करना है शिक्षण विधियों को और जो सूची है इनमें सम्मिलित करना है। तो साथियों इसका राइट आंसर आरपीसी ने माना है पैंतालीस में दो को, दो को माना है तो ए में चार कर देते हैं, नक्शा अप्रक्षेपी द्विआयामी सूची है, ये प्रकार है, ठीक है, सामग्री के। फिर इसमें ब में तीन माना है यानी ओ एच पी, इसमें प्रक्षेपियम परम अस्थिरम। फिर मॉडल, मॉडल है वो अप्रक्षेपी त्रिआयामी है, रिपोर्ट है वो दृश्य है। इस प्रकार से इसमें पैंतालीसवें क्वेश्चन का दो नंबर आरपीसी ने सही माना है ऑप्शन। आगे क्वेश्चन नंबर छियालीस है, अधोलिखितेषु उचित अव्यय प्रयोगेण पंक्तिम पूरयन्तु। नीचे लिखे गए उचित अव्यय का प्रयोग पंक्तिपूर्वक करना है, यानी पंक्तियों में पूरा करना है। तो इसमें भस्मीभूतस्य देहस्य, इसमें जो शब्द उठाना है <clears throat> वो उठाना है, जैसे मतलब ये पहला अगर करें तो सहसा विना पुनः है नीचे, इन चार में से ही शब्द उठाने हैं और जो सही शब्द मिल गए उनके अनुसार सही हो जाएगा। तो साथियों इसका जो छियालीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो तीन नंबर को माना है। तो इसमें हो जाएगा भस्मीभूतस्य देहस्य पुनः आगमनम कुतः है, पुनः हो जाएगा। फिर आगे ब में दे रखा है नीचे गच्छति ऊपरी च दशा चक्र चक्रनेमि कर्म कर्मेण, ये हो जाएगा। फिर स में ये हो जाएगा सहसा विदधति न क्रियायाम विवेकः परमापदाम पदम। फिर आगे विना हो जाएगा दुर दुर्भगाभरणम भरण प्रायो ज्ञान भारम क्रिया विना। इस प्रकार से ये तीन नंबर ऑप्शन है, ये हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, ऐसा ते अभिहिता साख्य सांख्य। तो इसके आगे रिक्त स्थान बताना है कि भगवत गीता में, भगवत गीता की इस पंक्ति में सांख्य ऐसा शब्द का अर्थ है, सांख्य शब्द का अर्थ बताना है भगवत गीता के अनुसार। तो साथियों जो सैंतालीसवां क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ज्ञान योग में। आगे क्वेश्चन है अड़तालीस, एसु कतम एसु कतमद अधिगम सिद्धांत अनुसारेण विद्यार्थिना विद्यार्थिनां भूमिकां सूचनानां निष्क्रियाधिग्रहणकर्ता सक्रिय श्रोता तथा च निर्देश पालनकर्ता रूपे परिभाषितं कृतम् अस्ति। तो साथियों अड़तालीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन पूछा है, तो क्या होगा इसका राइट आंसर?
इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा व्यवहारिक अधिगम सिद्धांत। आगे क्वेश्चन नंबर उनचास है, असंगतम कथनम चिन्वन्तु, यानी असंगत कथन बताना है कि अग्नि सूक्त में कौन कौन से नाम है, वरुण में कौन से नाम है, विष्णु में कौन से नाम है, पुरुष में कौन से नाम है, इनमें से जो सही है यानी जो गलत है वो बताना है। तो उनचासवां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो आरपीसी ने माना है दो नंबर को। कर्म कर्तु प्रचेता पवन पवमान है, ये वरुण के नाम बताए हैं, बल्कि ये गलत है। कवि कर्तु घृत पृष्ठ नारायण संशय अग्नि के हैं, ठीक है। कुचर है उरु गाय त्रिविक्रम है, विष्णु के है, ठीक है। सहस्त्रपात है अमृतत्व प्रदाता सहस्त्र शीर्षा पुरुष की है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर असंगत पूछा है तो दो नंबर ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा उनचासवें क्वेश्चन में। आगे पचासवां क्वेश्चन है, पचासवां क्वेश्चन है निम्नांकित वाक्येषु अशुद्धम वाक्यम विचिनुत, इन निम्नांकित वाक्यों में अशुद्ध वाक्य चुनो। तो क्या होगा? असंगत वाक्य यानी अशुद्ध वाक्य चुनेंगे तो कौन सा ऑप्शन होगा इसका राइट आंसर? तो साथियों इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा तीन नंबर, गांडीवम संसरते हस्तेन, ये हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है इक्यावन, इक्यावनवा क्वेश्चन है न जाने भोक्तारम कमी है समुपस्था सेति विधि रेखांकित पदस्य विशेष विश्लेषणम स्यात्, यानी विश्लेषण करना है भोक्तारम शब्द का। तो इक्यावनवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर आरपीसी ने माना है दो नंबर ऑप्शन, भुज धन यानी भुज प्लस त्रिच प्लस द्वितीय विभक्ति एकवचनम पुल्लिंग में ये शब्द होता है भोक्तारम। आगे क्वेश्चन नंबर बावन है किशोर किशोरावस्थायां शारीरिक विकास प्रारूपे शिरः शरीरस्य अनुपाते, आगे रिक्त स्थान दिया है बताना है। मतलब यह है कि किशोरावस्था में शारीरिक विकास के प्रारूप में सिर शरीर का अनुपात, सिर और शरीर का अनुपात है वो किस प्रकार होता है? क्षीयते घटता है, वर्धते बढ़ता है, समानम तिष्ठति यानी समान रहता है, या पूर्व वर्धते पश्चात क्षीयते यानी पहले बढ़ता है फिर घटता है। तो कौन सा ऑप्शन इसमें राइट होगा बावनवे में? तो साथियों इसका राइट आंसर है वो एक नंबर माना है आरपीसी ने, ये क्षीयते यानी घटता है। किशोरावस्था में शारीरिक विकास के प्रारूप में सिर है वो शरीर के अनुपात में घटता है। फिर आगे तिरपनवा है गंता अस्मिन पदे प्रत्यय अस्ति, गंता शब्द में जो प्रत्यय है वो बताना है साथियों। तिरपन में कत प्रत्यय, त्रिच प्रत्यय, तल प्रत्यय, कत्वतु प्रत्यय, क्या होगा इसका राइट आंसर साथियों? तो तिरपनवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा त्रिच प्रत्यय।
क्वेश्चन नंबर चौवन है, निम्नांकित में, निम्नांकित युग्म में गलत युग्म चुनो। ऐसे में चुनना यानी गलत युग्म चुनना है। कृत्वा अधिकृत्य, कृष्टवा आकृष्य, कृत्वा विक्रिय, क्रांतवा संक्रम्य। तो साथ ही चौवनवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर है चौवनवे का, वो है तीन नंबर ऑप्शन, कृत्वा विक्रिय। आगे क्वेश्चन नंबर पचपन है, स्कंधवाद स्कंधवादिषु पररूपम वाच्यम इत्यस्य वार्तिकस्य उदाहरणं नास्ति। ऐसा वार्तिक का उदाहरण नहीं है। तो कौन सा नहीं है? कुल्टा है, हलिसा है, सीमांत है, पतंजलि है। तो इन चारों में से बताना है कि जो स्कंदवादिषु पररूपम वाच्यम इस जो वार्तिक के अनुसार जो उदाहरण नहीं है वो बताना है। तो साथियों इसका राइट आंसर है पचपनवे का, वो तीन नंबर हो जाएगा, सीमांत है, ये नहीं है। आगे क्वेश्चन नंबर छप्पन है, कस्मात् अधिपुरुष अजायत, यानी किससे अधिपुरुष जन्म लेता है? मनस है, विराज है, मुखात, प्राणात। तो साथ ही छप्पनवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, विराज, विराज से। आगे क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, लेखा है इत्यस्मिन् पदे प्रत्ययो विद्यते, यानी लेख है इस शब्द में, इस पद में प्रत्यय विद्यमान है। तो कौन सा है सत्तावनवे में? अच प्रत्यय, घ प्रत्यय, कद प्रत्यय, कह प्रत्यय। क्या होगा सत्तावनवे का राइट आंसर? तो साथ ही इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा घ प्रत्यय। आगे क्वेश्चन अट्ठावन है, अपौरुषेयम वाक्यम वेद है इति केन प्रोक्तम। तो अट्ठावनवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बताना है कि अपौरुषेयम वाक्यम वेद है ऐसा किसके द्वारा कहा गया है? सायन के द्वारा, महीधर के द्वारा, केट के द्वारा, उत्वट के द्वारा। तो साथ ही अट्ठावनवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, सायन के द्वारा कहा गया है अपौरुषेय वाक्यम वेद है। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, तर्क भाषा के अनुसार तंतु रूपम पट रूप का कारण है। तंतु रूप है वो पट रूप का कारण है। तो साथियों क्या होगा उनसठवें क्वेश्चन का राइट आंसर? सम समवाय कारणम, असमवाय कारणम, निमित्त कारणम, उपयुक्तेषु त्रयमपि न, यानी ऊपर जो बताए हैं तीनों उनमें भी नहीं। जो उनसठवां क्वेश्चन है साथियों इसका राइट आंसर है वो है दो नंबर, ये हो जाएगा असमवाय कारणम। आगे क्वेश्चन नंबर साठ है, संवेगात्मक बुद्धि के विकास के लिए, वातावरण निर्माण के लिए इनमें से कौन सी रणनीति का सर्वाधिक, सर्व अधिक से अधिक प्रभावशाली है? यानी संवेगात्मक बुद्धि के विकास के लिए और वातावरण के निर्माण के लिए इनमें कौन सी रणनीति अधिक से अधिक प्रभावशाली है? तो साथियों बताना है ए बी सी में, <clears throat> ये ए बी सी में से बताना है। साठवां आंसर है, साठवें का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन ए बी सी, ये तीनों ही है। क्या है इसमें? बालकों के, बालकों को समूह कार्य के लिए प्रोत्साहित करना, बालकों को संप्रेषण कौशल, बा, बालकों के संप्रेषण कौशल के विकास के लिए सहायता करना, बालकों के लिए, बालकों के लिए खेलने के लिए सामूहिक क्रीड़ा देना यानी सामूहिक रूप से खिलाना। आगे क्वेश्चन नंबर इकसठ है, इकसठवां क्वेश्चन है, रम्यांतर है कमलिनी हरितई सरोभी, ये मतलब एक श्लोक दिया हुआ है। आगे इसमें क्या है, पदे अस्मिन अलंकारों को अलंकार है, यानी इस पद में कौन सा अलंकार है वो पूछा है। तो साथियों इकसठवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा तुल्य योगिता। आगे क्वेश्चन है बासठ, वह कार्य से उच्चारण स्थानम किम, यानी वह जो वर्ण है वह उस वह वर्ण का उच्चारण स्थान बताना है। दंतोष्टम, कंठतालु, कंठोष्टम, ओष्टम। तो साथियों बासठवां जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर हो जाएगा बासठ में एक नंबर बताया है दंतोष्टम, ये वह कार्य से दंतोष्टम जो सूत्र है उसके अनुसार भी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, काव्य प्रकाश के अनुसार संकलन सकल प्रयोजन मौलिभूत काव्य का प्रयोजन क्या है? तो क्या होगा साथियों तिरसठवें का? तो साथियों तिरसठवें का जो राइट आंसर है वो चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा, सद्य है प्रनिवृत्ति। आगे चौसठवां क्वेश्चन है, नैतिक मूल्य, नैतिक मूल्य नाम अधिष्ठात्री देवता रूपेण प्रसिद्धो अस्ति, यानी नैतिक मूल्य के नाम में जो अधिष्ठित देवता के रूप में प्रसिद्ध है, नैतिक मूल्य के रूप में मतलब नैतिक मूल्य में जो देवता के रूप में प्रसिद्ध है वो बताना है कौन सा है, इंद्र, वरुण, अग्नि, विष्णु। तो साथियों चौसठवां जो क्वेश्चन है उसका राइट ऑप्शन है वो दो नंबर को माना है वरुण।
मातृ शब्द से षष्ठी द्विवचने रूपम भवति। मातृ जो शब्द है इसमें षष्ठी द्विवचन, षष्ठी विभक्ति द्विवचन रूप होगा, होता है। तो क्या होता है साथियों? तो इसमें है तीन नंबर ऑप्शन बताया है मातृ हो, ये हो जाएगा। आगे क्वेश्चन सोलह जो छियासठवा है वो है ऐसा कथनम है, ये सब ये जो कथन है बताया है तदेसा भवता है कांता त्यज द्वे नाम गृहाण व, इस प्रकार से आगे कहा है इसमें इति कथन अस्ति, यानी यह कथन है। तो यह किसका कथन है साथियों? छियासठवें का राइट आंसर है वो दो नंबर हो जाएगा शारद्वतस्य, ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है ध्वन्यालोकानुसारम अविवक्षित वाच्यम वाच्य ध्वनि ध्वनि ही भवति। तो इसका जो राइट आंसर बताना है ध्वनि लोक के अनुसार अविवक्षित वाच्य ध्वनि होती है, तो कितने प्रकार की होती है वो पूछा है ध्वनि लोक के अनुसार। आनंदवर्धन की जो कृति है ध्वन्यालोक उसके अनुसार पूछा सड़सठवें का क्वेश्चन। तो इसमें कितने प्रकार की जो ध्वनि होती है अविवक्षित वाच्य ध्वनि, तो साथियों सड़सठवें का राइट आंसर एक नंबर माना है, यानी दो प्रकार की होती है। आगे क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, अड़सठवां क्वेश्चन है हुहोती इत्यस्य जुहोती रूपे ध्वनि परिवर्तनम कः संशोधितवान, यानी हुहोती ऐसी हुहोती इस ध्वनि का जुहोती रूप में ध्वनि परिवर्तन किस प्रकार से संशोधित यानी परिवर्तन है वो किसके द्वारा संशोधित किया गया। ग्रीमा है, ग्रासमान है, वर्णर है, तालव्य है। <clears throat> तो अड़सठवें का जो राइट आंसर है साथियों वो हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन ग्रासमान है। आगे क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है विसर्जनीय से सह कदा भवति। विसर्जनीय से सह बनता है यानी विसर्जनीय जो सूत्र है विसर्जनीय विसर्ग से जो सह बनता है वो कब बनता है साथियों? उनहत्तरवें क्वेश्चन में पूछा है, तो इसका राइट आंसर है वो दो नंबर हो जाएगा। खरी परी, खरी जो प्रत्याहार है वो बाद में रहे। तो आगे क्वेश्चन नंबर सत्तर है निम्नलिखित में निम्नलिखित पद में कत प्रत्यय युक्त पद नहीं है। तो कौन सा नहीं है? किरण है, पात है, ऊढ़ है, जगद है। तो साथियों इसका राइट आंसर है सत्तरवें का वो हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन पात है। बल्कि किरण है, ऊढ़ है, जगद है, ये कत प्रत्यय के अनुसार पद होते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है चक्रार पंक्तिरिव गच्छति भाग्य पंक्ति ही। स्वप्न वासवदत्त इस नाटक का इस नाटक की यह सूक्ति किस सूक्ति को कौन किसके प्रति कहता है? यह जो सूक्ति है यह स्वप्न वासवदत्तम नाटक के अनुसार, स्वप्न वासवदत्तम नाटक में कौन किसके लिए कहता है ये कहा है। तो इकहत्तरवा जो क्वेश्चन है साथियों इसका राइट आंसर है वो तीन नंबर को माना है। योगंधरायण वासवदत्ताम प्रति, योगंधरायण है वो वासवदत्ता के लिए कहता है। आगे क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, जगत शब्द का सप्तमी एकवचन रूप होगा। तो क्या होगा जगत शब्द का सप्तमी एकवचन रूप? बहत्तरवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर तीन नंबर को माना है जगती। आगे क्वेश्चन है तिहत्तरवा, सांख्य कारिका के अनुसार पुरुष तत्व का, पुरुष तत्व की सत्ता किसमें, किससे होती है? तो साथियों बताना है तिहत्तरवें क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर है वो है संघात प्रार्थत्वात्। आगे क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, एसु कतम नाम थार्नडाइकेन प्रदत्तम अधिगम सिद्धांतस्य अपर नाम नास्ति। मतलब इनमें, इनमें किसका, इसमें मतलब इनमें कौन सा नाम है जो थार्नडाइक के द्वारा प्रदत्त अधिगम सिद्धांत का दूसरा नाम नहीं है, वो बताना है चौहत्तरवें क्वेश्चन में। तो इसमें साथियों बताइए, उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत, प्रतिबिंब सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, प्रयास त्रुटि का सिद्धांत, कौन सा नहीं है इनमें से चौहत्तर में? तो साथ इसका राइट आंसर है वो दो नंबर हो जाएगा, प्रतिबिंब सिद्धांत नहीं है। और थार्नडाइक के द्वारा उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत दिया हुआ है, संबंधवाद का भी दिया है, प्रयास त्रुटि का भी दिया है। आगे क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, पचहत्तरवा क्वेश्चन है, सुखनास उपदेश के अनुसार लक्ष्मी स्वरूप वर्णन संदर्भ में अनुचित कथन है। तो वो कौन सा है अनुचित कथन पचहत्तरवें में? तो इसका राइट आंसर है वो है तीन नंबर ऑप्शन। तो ये है कालकूटात चंचलताम गृहीतवती, ये हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है छिहत्तरवा, कारक दृष्टया शुद्धम वाक्यम स्यात्, कारक की दृष्टि से शुद्ध वाक्य होगा। तो छिहत्तर में जो शुद्ध वाक्य वो बताइए साथियों छिहत्तर में। तो इसका राइट आंसर है छिहत्तर में दो नंबर हो जाएगा, न न च अंतरेण नावम तरितुम शक्यम सरित, ये शुद्ध वाक्य हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, विदुरपि विधि योगाद गृह्यते राहुणा असौ इत्यत्र राहुणा इस पद में तृतीय विभक्ति होगी। तो राहुणा जो शब्द है इसमें तृतीय विभक्ति किस आधार से होगी वो पूछा है। तो साथियों सतहत्तरवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो आरपीसी ने माना है तीन नंबर ऑप्शन। तो इसमें है कर्तृकर्णयोस् तृतीया, इस सूत्र के द्वारा राहुणा में तृतीय विभक्ति होगी। आगे क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, अस धातु विधिलिंग लकारे मध्यम पुरुष एकवचन का रूप है। तो अस धातु का विधिलिंग लकार मध्यम पुरुष एकवचन रूप क्या होगा साथियों बताइए। अठहत्तरवें में असी, एधि, आसी, शाह। तो साथियों अठहत्तरवा जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन शाह। उन्यासी जो क्वेश्चन है वो है संस्कृत कवियों को नमस्कार वाक्य वाक्य का शुद्ध अनुवाद है, वाक्य का शुद्ध अनुवाद करना है। तो नमस्कार के अर्थ में आपको पता है साथियों द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हो जाता है। तो उन्यासी जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो आरपीएससी ने एक नंबर ऑप्शन को माना है। नमः है संस्कृत विभय विभ्य ये माना है। अस्सी नंबर क्वेश्चन है ऐसा विष्णु इत्यस्मिन् पदे प्रयुक्तम सूत्रम अस्ति। ऐसा विष्णु इस पद में जो प्रयुक्त सूत्र है वो बताना है। कौन सा है? ड्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोहण है भो भगो अगो अपूर्वस्य युअसी नमो हरिश्वादाची नमून नित्यम या एतदो सुलोपो अकोर न समासे हली। तो अस्सी जो क्वेश्चन है अस्सी नंबर इसका राइट आंसर है वो चार नंबर को माना गया है। एतदो सुलोपो अकोर नए समासे हली। आगे क्वेश्चन नंबर इक्यासी है यत्न दृष्टया एसु किम अनुचितम अस्ति। यत्न को देखकर इनमें से क्या अनुचित है, अनुचित बताना है। तो यत्न के बारे में पूछा है, यत्न आभ्यंतर प्रयत्न को कहा जाता है, ठीक है। सपृष्टम प्रयत्नम स्पर्शनम यानी सपृष्ट प्रयत्न में स्पर्श वर्ण का होता है, विवृत में स्वरों का होता है, इस विवृत में स्थानम का होता है, हरिश्वस्या अवर्णस्य प्रयोगी संवृतम। तो साथियों इक्यासी नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बताना है तो वो होगा तीन नंबर हो जाएगा, इक्यासी में तीन। इस विवृत स्थानम, इस विवृत में अंतस्थान होगा ये बताया। तो साथियों जो अनुचित है वो पूछा है, तो इस विवृत है उसमें स स स है उसमें वर्ण हो जाएंगे, ठीक है। इस सपृष्ठ में अंतस्थ वर्ण होते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर बयासी है महाभारत संदर्भ एकम कथनम असंगतम वर्तते तम चिन्वन्तु। महाभारत के संदर्भ में एक कथन असंगत है और उसको चुनना है, उसको चुनो। तो साथियों कौन सा होगा बयासी क्वेश्चन में राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन। शकुंतला उपाख्यान महाभारत के वन पर्व से लिया गया है ये असंगत कथन है। बल्कि जो संगत कथन है यानी सही कथन है उनको भी देख लेते हैं। सभा पर्व द्युत क्रिया प्रसंग है। महाभारत का मूल रूप जय काव्यम है, क्योंकि जय फिर भारत फिर महाभारत बना था। इस प्रकार से माघ रचित शिशुपाल वध की मूल कथा महाभारत पर आश्रित है। आगे क्वेश्चन नंबर तेरासी है। बयासी में तीन नंबर ऑप्शन हो ही गया असंगत के अनुसार। तेरासी नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। का सूक्ति किरातार्जुनीय महाकाव्य न प्राप्यते, यानी इनमें से जो चार ऑप्शन पढ़ेंगे इनमें से जो सूक्ति किरातार्जुनीय महाकाव्य में नहीं प्राप्त होती है उसके बारे में बताना है। तो साथियों तेरासी नंबर क्वेश्चन में राइट ऑप्शन है वो है तीन नंबर ऑप्शन, यानी ये जो न रत्नमान्विष्यति मृगयते ही तत्, ये किरातार्जुनीय महाकाव्य में नहीं है। लेकिन न सौष्ठवोदार्य विशेषालिनीम विनिश्चितार्थामिति वाचमाददे, एक तो ये न वचनीय प्रभवो अनुजीवी भई ये, और फिर न बाधते अश्ये त्रिगण है परस्परम, ये सूक्तियाँ किरातार्जुनीयम से प्राप्त होती है, बल्कि ये तीसरी है ये नहीं होती, और इसमें नहीं होने के अर्थ में पूछा है। आगे क्वेश्चन नंबर है चौरासी। चौरासी नंबर है ज्ञा धातु लंग लकारे प्रथम पुरुष बहुवचन रूपम भवति। ज्ञा धातु लंग लकार में प्रथम पुरुष बहुवचन रूप होता है। तो साथियों चौरासी नंबर क्वेश्चन में क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन अजानाम। क्वेश्चन नंबर पिचासी है, एक विद्यार्थी कंप्यूटर पर स्वयं अधिगम योग्यता की विशेषता के अनुसार अधिगम कार्यक्रम का चयन करता है। कंप्यूटर की सहायता कंप्यूटर सहायक अधिगम कंप्यूटर की सहायता से सीखता है, सिद्धांत का यह उपयोग निहित है। यानी दोबारा से देखते हैं इसको। एक विद्यार्थी कंप्यूटर को स्वयं कंप्यूटर के कंप्यूटर में स्वयं अधिगम की योग्यता का और विशेषता के अनुसार अधिगम कार्य का चयन करता है और कंप्यूटर के सहायक अधिगम सिद्धांत यह उपयोग निहित है। यानी कंप्यूटर सहायक अधिगम सिद्धांत में जो उपयोग निहित है वो बताना है। स्वप्रभावकारितायाम, स्वनिर्देशने, स्वनियंत्रणे, स्वव्याख्यायाम व्याख्यायाम। तो साथियों पिचासी नंबर क्वेश्चन में पूछा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन स्वनिर्देशने, यानी अपने आप निर्देशन दिया जाता है। आगे क्वेश्चन नंबर है छियासी।
छियासीवा जो क्वेश्चन है वो है अधर है किस ले राग है कोमल विट पानुकारिणो बाहु। ये जो एक श्लोक है इसमें कहा है कि छंद बताना है, छंद इस पद्य में छंद है। तो साथियों कौन सा है? अनुष्टुप, इंद्रवज्रा, आर्या, उपेंद्र वज्रा। छियासीवा क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा छियासीवा का तीसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा, तीसरा आर्या। तो आर्या एक मात्रिक छंद है साथियों, जिसका एक ये सूत्र भी है, यस्य प्रथमे पादे द्वादश मात्रा तथा तृतीयापि अष्टादश द्वितीय चतुर्थ के पंचदश सा आर्या, इस प्रकार से। तो इसमें मात्राओं की गणना की जाती है। ए में जैसे ए आई है, ध में आई है, र में एस हो गया, फिर इनको गिना जाता है आई को एक, आई को एक और एस को दो, तो इस प्रकार से चार हो गई है। तो इनको लघु गुरु भी कहा जाता है इस प्रकार से। तो ये आपको आता होगा, कर लेना। फिर आगे सत्यासी अगर नहीं आता है तो हम अलग से डाल देंगे छंद की टॉपिक, तो आप देख लेना उनमें, क्योंकि हम आगे अपने जो फ़र्स्ट ग्रेड की से संबंधित है जुलाई के बाद, अगर ये भर्ती जुलाई में होती है 2023 में तो बात अलग है, अगर जुलाई के बाद होती है तो आप विश्वास रखिए कि हम आपको कोर्स के अंदर है ना, जैसे संस्कृत का पूरा सिलेबस है वो सारा हम अपने यूट्यूब के माध्यम से बिल्कुल निःशुल्क जो फैक्ट के साथ है वो हम पढ़ाएंगे आपको, तो आप देख लेना साथियों। आगे क्वेश्चन नंबर सत्तासी देखते हैं। अग्नि विद्या, अग्नि विद्या विवेचक है उपनिषद ग्रंथ है अस्ति, यानी अग्नि विद्या विवेचक उपनिषद ग्रंथ है। तो कौन सा है साथियों? सत्तासी नंबर क्वेश्चन में पूछा है। अनु ये जो ईशावा ईशावास्योपनिषद है या प्रश्नोपनिषद है या कठोपनिषद या केनोपनिषद, तो इसका जो राइट आंसर है साथियों ये है तीन नंबर हो जाएगा कठोपनिषद। आगे क्वेश्चन है अट्ठासी नंबर, इसमें है इत्यत्र को अलंकार है, यानी अलंकार बताना है इस श्लोक में। तो अट्ठासी नंबर क्वेश्चन में जो अलंकार है वो श्लेष है, उपमा, अर्थांतरन्यास, दृष्टांत। क्या होगा इसका राइट आंसर अट्ठासी का? इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर अर्थांतरन्यास। क्वेश्चन नंबर नवासी है, न वित्तेन तर्पणीयो मनुष्य इति वचनम आ है, यानी न वित्तेन तर्पणीयो मनुष्य ऐसा वचन किसके द्वारा कहा गया? तो निवासी नंबर में बताना है, वाजश्रवा के द्वारा कहा गया, नचिकेता द्वारा, यम के द्वारा या श्री कृष्ण के द्वारा, किन किसके द्वारा कहा गया? तो इसका राइट आंसर है वो है निवासी में दो नंबर नचिकेता के द्वारा कहा गया। आगे क्वेश्चन नंबर नब्बे है, एसु कतम एसु कतमत कथनम शिक्षा मनोविज्ञानस्य कार्य संबंधम अस्ति, यानी इनमें से ये जो कथन दिए गए हैं नीचे, इनमें से शिक्षा मनोविज्ञान के कार्य के संदर्भ में जो संबंध है वो बताने हैं। तो कौन से हैं साथियों? तो नब्बे नंबर क्वेश्चन में चार नंबर ऑप्शन बताया है ए बी सी यानी नब्बे नंबर में चार ऑप्शन बताए हैं ए बी सी तीनों है। तो इसमें है अधिगम कर्तृज्ञानम, आत्माभिज्ञानम, शिक्ष शिक्षकाय, कक्षा समस्याया समाधानम, ये सभी बताए हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, अंतः राष्ट्रीय है इत्यस्य संधि पद निर्णयम, यानी इनको संधि करनी है। तो इसका क्या हो जाएगा इक्यानवे क्वेश्चन का? तो साथियों <clears throat> इसका हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन अंतर्राष्ट्रीय है। तो साथियों ये एक सूत्र है लोपस्य पूर्व दीर्घवर्ण है, इस प्रकार से कि दो र होते हैं तो उनमें से एक है वो र जब लोप होता है तो उसका पहले वाला जो वर्ण होता है उसकी अधिवृद्धि हो जाती है, तो अंतर्राष्ट्रीय हो जाएगा। तीन नंबर ऑप्शन इक्यानवे नंबर क्वेश्चन में हो जाएगा। बानवे नंबर क्वेश्चन है, इसमें को अलंकार है, यानी अलंकार बताना है इस उदा जो उदाहरण है या श्लोक में। तो आप साथियों इस उदाहरण या श्लोक को पढ़ लेना बानवे नंबर क्वेश्चन को। इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा निदर्शना अलंकार। आगे क्वेश्चन नंबर है तिरानवे, तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, स उपसर्गयोः क्रुद्ध द्रुहो योगे यम प्रति कोपस्तत्वकारकम भवति, यानी उपसर्ग के साथ क्रुद्ध द्रोह योग यम प्रति कोप कारक होता है। कौन सा कारक होता है साथियों? तो ये चतुर्थी विभक्ति के अंतर्गत होता है साथियों। चतुर्थी को संप्रदान संज्ञा भी कहा जाता है। तो तिरानवे नंबर क्वेश्चन के अंदर इसमें जो तिरानवे नंबर क्वेश्चन है साथियों, इसके अंदर दो नंबर ऑप्शन बताया है, क्योंकि इसमें क्रुद्र है योग्य एवं प्रतिकोप है इसमें होती है तो चतुर्थी, लेकिन यहाँ पर स उपसर्ग योग यानी उपसर्ग अगर पहले जुड़ जाता है तब क्रम संज्ञा यानी द्वितीय विभक्ति हो जाएगी। ठीक है, आगे क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, का सूक्ति ही कुमार संभवे न प्राप्यते, यानी इनमें से कौन सी सूक्ति है जो कुमार संभव, जो कालिदास का एक ग्रंथ है कुमार संभव महाकाव्य है, इसमें प्राप्त नहीं होती। तो चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है वो एक नंबर हो जाएगा। यह सूक्ति है वो कुमार संभव से प्राप्त नहीं होती, बल्कि कुमार संभव से जो सूक्तियाँ प्राप्त होती है उनकी भी बात करते हैं। क्लेशः फलेन ही पुनर्नवताम विद्यन्ते, ये होती है। न धर्म वृद्धेषु वयः समीक्ष्यते, ये भी प्राप्त होती है। शरीरम शरीरम आद्यम खलु धर्म साधनम, ये भी कुमार संभव है उससे प्राप्त होती है। बल्कि यहाँ पर पूछा कुमार संभव से प्राप्त नहीं होती है, तो इसमें हम एक नंबर को मान लेंगे चौरानवे नंबर क्वेश्चन में।
आगे क्वेश्चन नंबर है पिचानवे, हसित च इत्यस्य सूत्रस्य उदाहरणं नास्ति। हसित च इस सूत्र का जो उदाहरण नहीं है वो बताना है पिचानवे नंबर क्वेश्चन में। तो ये हो जाएगा दो नंबर क्वेश्चन, शांतो अनिल है, ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, निद्रा संप्रति न युज्यते इति इत्यस्य इत्यस्य समस्त पदम स्यात्। यानी इसका समस्त पद बताना है, निद्रा संप्रति न युज्यते। तो साथियों इसका हो जाएगा साथियों छियानवे नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर अतिनिद्रम हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर सत्तानवे है, अतो रोर प्लुताद प्लुते इत्यस्य सूत्रस्य उदाहरणं वर्तते। तो कहने का मतलब है अतो रोर प्लुताद प्लुते इस सूत्र का जो उदाहरण है वो है, वो बताना है। तो क्या होगा साथियों सत्तानवे नंबर क्वेश्चन में, को अयम लोकेस्मिन रामो वदति विष्णु अव। तो इसका राइट आंसर है सत्तानवे नंबर क्वेश्चन का वो हो जाएगा को अयम। क्वेश्चन नंबर अठानवे देखते हैं। अठानवे नंबर क्वेश्चन में अवस्था और विशेषता ये मिलान करना है। तो साथियों इसका ये जो अवस्था का मिलान करना है ये है जिन पियाजे की चार अवस्थाएं बताई उसमें है, ठीक है। तो जैसे ये औपचारिक संक्रिया है, इसको हम जानते हैं अमूर्त में आता है ये, ठीक है। तो अगर द में ए मिलता है तो द में एक मिलता है तो मान सकते हैं कि ये दो और तीन में से होगा, ठीक है साथियों, दो और एक में से ठीक होगा। अब आगे इसमें देखते हैं संवेदनात्मक संवेदनात्मक गामक है वो वस्तु स्थायित्व होता है। तो ए में चार हो गया, ए में चार किसमें, इसमें दो नंबर, तो इसका दो नंबर है वो राइट हो जाएगा अठानवे नंबर क्वेश्चन में। फिर आगे इसमें ये हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक प्रतीकात्मक विचार हो जाएगा, फिर मूर्त संक्रियात्मक प्रचल प्रचालनात्मक विचार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, आकृति मूलक वर्गीकरण में संस्कृत भाषा है। तो किस प्रकार की भाषा है? संयोगात्मक बहिर्मुखी, वियोगात्मक बहिर्मुखी, वियोगात्मक अंतर्मुखी, संयोगात्मक अंतर्मुखी। क्या होगा साथियों राइट आंसर? इसका राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा संयोगात्मक बहिर्मुखी। क्वेश्चन नंबर सौ है, गेस्टाल्ट सिद्धांत के अनुसार हमारा ध्यान केंद्रित होता है, होना चाहिए, हमारा ध्यान केंद्रित होना चाहिए गेस्टाल्ट सिद्धांत के अनुसार। तो साथियों किस प्रकार का ये होना चाहिए? तो सौ नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है वो चार नंबर को माना है, चार नंबर ए वैसे सही हो जाएगा। समस्या समाधान विधि में, ह्यूरिस्टिक विधि में, रटन शिक्षण निस्तारीकरण विधि में, एकीकृत उपागम में होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, अस्मद शब्दस्य द्वितीय बहुवचन रूपम अस्ति, यानी अस्मद शब्द का द्वितीय बहुवचन रूप है। क्या होगा साथियों? एक सौ इक्कीस, एक सौ एक नंबर क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। अस्मभ्यम, वयम, अस्मान, अस्माकम। तो साथियों एक सौ एक नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है वो हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन अस्मान। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, नैतिकम परिप्रेक्ष्यं यत् जनानां मध्ये संयोजन संबंध भावेषु केंद्रितम अस्ति सः कथ्यते। यानी नैतिक परिप्रेक्ष्य में, नैतिक परिप्रेक्ष्य की जना जनाओं के मध्य संयोजन संबंध भाव में केंद्रित है, ऐसा कहा जाता है। तो साथियों एक सौ दो नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है वो है एक नंबर ऑप्शन परिरक्षणम देखभाल परिप्रेक्ष्य। एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन है, तर्क भाषा के अनुसार तर्क भाषा के अनुसार एक कथन असत्य है और उसको चुनना है। असत्य कथन कौन सा है साथियों एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन में? वो है आश्रय सिद्ध है, स्वरूप सिद्ध असिद्ध है, व्याप व्याप्य त्वासिद्ध एते विरुद्ध हेत्वाभासस्य भेदा सन्ति। ये कथन है वो गलत है। फिर आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ चार है, अधोलिखित में इको यणचि इति सूत्र का उदाहरण है। तो इको यणचि सूत्र का जो उदाहरण है वो बताना है एक सौ चार नंबर क्वेश्चन में। तो साथियों इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन लाकृति, धन आकृति लाकृति। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच है, भवत शब्दस्य भवत इति रूप कस्यां विभक्तौ न भवति। यानी भवत शब्द का भवता है ऐसा रूप किस विभक्ति में नहीं होता है। तो एक सौ पांचवा जो क्वेश्चन है इसका बताइए, द्वितीय विभक्ति होगी या पंचमी होगी या षष्ठी या सप्तमी विभक्ति होगी। तो साथियों इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा सप्तमी विभक्ति, भवती भवता है, क्योंकि इसमें यह पूछा है यह रूप है किस विभक्ति में नहीं होता है, तो सप्तमी में नहीं होता है बल्कि पंचमी में, षष्ठी और द्वितीय बहुवचन में भी होता है और पंचमी षष्ठी में एक वचन में होता है। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ छह है, देवास प्लस इह इत्यस्य संधियुक्तम रूपम भवति। देवास प्लस इह इसका संधि विच्छेद यानी संधि युक्त पद होगा, तो कौन सा होगा? देवाह इह, देव्यः, देवाय्यः, देवासी है। तो क्या होगा एक सौ छह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर? ये हो जाएगा देवाई है। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ सात है, एक सौ सात नंबर क्वेश्चन में समस्त पदों के समास नामना सह सुमेलित, यानी समस्त पद है इनके समास और समास का नाम लिखना है। तो साथियों घनश्याम है, हमें पता है ये कर्मधारय है। राम लक्ष्मण हमें पता है द्वंद्व है, ठीक है। तो ए में जैसे मान लो एस आ रहा है, ए एस ये हो गया। फिर घनश्याम सी में आर आ रहा है, सी में आर आ रहा है, तो ये दो नंबर ऑप्शन है, ये सही हो जाएगा एक सौ सात नंबर क्वेश्चन में। एक सौ सात नंबर में दो नंबर ऑप्शन हो जाएगा। फिर आगे इसमें बीपी, तो शूलपाणि है वो ये यहाँ पर चला जाएगा बहुव्रीहि। सप्तशती है ये द्विगु, क्योंकि संख्यावाची द्विगु इस प्रकार से हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ है, राम है के वन, राम के वन जाने पर दशरथ दिवंगत हो गए, उपयुक्त वाक्य का शुद्ध अनुवाद होगा। शुद्ध अनुवाद क्या होगा एक सौ आठवें का? तो एक सौ आठवें का शुद्ध अनुवाद है वो हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन ये हो जाएगा, रामे वनम गते दशरथ है दिवंगतः। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ है, रूपक भेदों में मृच्छकटिक है। मृच्छकटिकम जो पर जो एक ग्रंथ है वो किस प्रकार का ग्रंथ है? नाटक है, प्रकरण है, डिम है, प्रहसन है। तो साथियों एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर प्रकरण है। एक सौ दसवां क्वेश्चन देखते हैं, वाच्य व्यतिरिक्त व्यतिरिक्तार्थस्य वाच्य अवाचकाभ्याम तात्पर्येण प्रकाशनम यत्र व्यंग्य प्राधान्य सह ध्वनि इत्यत्र, यानी यहाँ किस मत का निराकरण किया गया है आनंदवर्धन के अनुसार, ये पूछा है। तो एक सौ दसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो दो नंबर को माना गया है, भक्तवादी नाम। क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह है, नदी इत्यत्र प्रकृति प्रत्ययो निर्णयो, नदी इस शब्द का प्रकृति प्रत्यय का निर्णय करना है। तो क्या होगा एक सौ ग्यारह का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा चार नंबर, नदत प्लस गिप। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह है, इंगित सिद्धांत से प्रस्तावक कह है, इंगित सिद्धांत का प्रस्तावक कौन है? तो साथियों एक सौ बारहवा जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बताना है। न्यावर महोदय है, प्लेटो महोदय है, हेनरी स्वीट महोभाग है या डॉक्टर राय महोदय है। तो इसका राइट आंसर है इंगित सिद्धांत का जो प्रस्तावक है वो है साथियों डॉक्टर राय महोदय।
क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह है, अधोलिखित में यानी नीचे लिखे गए वर्णों में तादृशम विकल्पम चिन्वन्तु, उनके अनुसार वर्णों में उसी के अनुसार विकल्प चुनना है जिस विकल्प में सभी वर्ण संवारनाद घोष यत्नों में आते हैं। तो साथियों ऐसे वर्णों का चयन करना है जो संवारनाद घोष में आते हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है एक सौ तेरहवें का वो है दो नंबर ऑप्शन, य य अण घ ड, ये हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह है, दधि शब्द से दधनी इति रूपम भवति। दधि शब्द का दधनी ऐसा रूप होता है। प्रथमा द्विवचन में होता है, द्वितीय द्विवचन में होता है, द्वितीय बहुवचन में होता है, या सप्तमी एक वचन में होता है। तो क्या होगा इसका राइट आंसर एक सौ चौदह में? तो इसका चार नंबर ऑप्शन है वो हो जाएगा सप्तमी एक वचन में। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह है, अंतरा अव्यय से प्रयोगे का विभक्ति प्रयुज्यति। अंतरा अव्यय की, अंतरा अव्यय के प्रयोग में कौन सी विभक्ति प्रयोजित होती है या होती है? प्रथमा, द्वितीय, चतुर्थी, पंचमी। तो साथियों एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन में जो राइट आंसर है वो है द्वितीय। आगे क्वेश्चन नंबर है एक सौ सोलह है, एक सौ सोलह नंबर क्वेश्चन है, शब्द रूप दृष्टया अनुचितम विकल्पम स्यात्। अनुचित विकल्प बताना शब्द रूप के अनुसार। मनसी में प्रथमा विभक्ति द्विवचन है, आत्मना है द्वितीय विभक्ति बहुवचन है, तस्य में चतुर्थी विभक्ति एकवचन है, मातृ में सप्तमी विभक्ति एकवचन है। तो अनुचित विकल्प पूछा तो साथियों ये आरपीसी के अनुसार क्या होगा इसका राइट आंसर एक सौ सोलह में एक नंबर हो जाएगा मनसी। इसमें सप्तमी विभक्ति होनी थी एक वचन, लेकिन यहाँ बताया प्रथमा विभक्ति द्विवचन। और बाकी सही है। आत्मना में द्वितीय विभक्ति बहुवचन होती है, तस्य में चतुर्थी विभक्ति एक वचन होती है, मातृ में सप्तमी विभक्ति एक वचन होती है, मनसी में भी सप्तमी विभक्ति एक वचन होनी चाहिए थी। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह है, तद दोषो शब्दार्थ स गुणावनलंकृति ही पुनः क्वापि कस्य काव्यस्य लक्षणम। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है वो बताइए, आनंदवर्धन का होगा या मम्मट का होगा या विश्वनाथ का या अभिनव गुप्त का होगा। तो जो साथियों ये जो काव्य लक्षण है ये हो जाएगा एक सौ सत्रह के अनुसार, यानी दूसरा ऑप्शन मम्मट के अनुसार हो जाएगा। मम्मट का जो काव्य प्रकाश अलंकार ग्रंथ है उसके अनुसार तद दोषो शब्दार्थ स गुणावलंकृति पुनः क्वापि ये जो काव्य लक्षण है हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह है, समस्त पद विग्रह दृष्टया किम अनुचितम वर्तते, यानी समस्त पद का विग्रह देखकर क्या अनुचित है, जो अनुचित है वो बताना है एक सौ अठारह में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्व व्याकरण है, पूर्वचते व्याकरण, हाँ ये अनुचित है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस है, यावत् जीवं सुखम जीवेनास्ति मृत्युर्गोचर है कस्य सिद्धांत, यानी यह किसका सिद्धांत है? तो एक सौ उन्नीसवें के अनुसार ये जो सिद्धांत है लोकायत दर्शन का सिद्धांत है। राइट ऑप्शन चार नंबर हो जाएगा। एक सौ बीसवां जो क्वेश्चन है इसकी भी बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस में है, यदा जोन निजा सफलतायै उत्तरदायित्वं प्रश्नपत्रस्य काठिन्य स्वीकरोति तत्समये सः निम्नलिखितेषु काम संयोजन प्रक्रियायां प्रयोगं कुर्वन् अस्ति। मतलब जब जोन निजा सफलता अपनी खुद की सफलता के लिए उत्तरदायित्व प्रश्न पत्र का काठिन्य स्वीकार करता है, उसी समय ही उसी समय में वह निम्नलिखित में से क्या संयोजन प्रक्रिया का प्रयोग, किस संयोजन प्रक्रिया का प्रक्रिया का प्रयोग करता है? तो साथियों एक सौ बीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो तीन नंबर हो जाएगा, युक्तिकरण का प्रयोग करता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस है, कह गतिविधि प्रगत संगठनात्मक प्रतिमानस्य संरचनायाः प्रथम चरणस्य गतिविधिर्नास्ति, यानी कौन सी गतिविधि प्रगत संगठनात्मक प्रतिमान का प्रतिमान की संरचना का प्रथम चरण की गतिविधि नहीं है? तो साथियों इसका राइट आंसर है एक सौ इक्कीस का दो नंबर हो जाएगा, सामग्री प्रस्तुतिकरण। क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस है, भरतस्य मते मतवारणी कुत्र कर्तव्या। भरत के मत के भरत के मत के अनुसार मतवारणी कहाँ करनी चाहिए? तो मतवार <clears throat> ये साथियों ये आप समझना, ये समझ नहीं आ रहा। भरत के मत के अनुसार मतवारणी कहाँ करनी चाहिए? तो साथियों एक सौ बयासीवा क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन चार नंबर हो जाएगा, रंगपीठ के पास में करनी चाहिए। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस है, एक सौ तेईस में है, हन धातु लंग लकारस्य मध्यम पुरुष बहुवचने रूपम अस्ति, अहन, अहनम, अहतम, अहत। तो एक सौ तेईसवा जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है चार नंबर ऑप्शन इसका हो जाएगा अहत। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस, सर्व शब्द का स्त्रीलिंग में षष्ठी द्विवचन रूप होता है, क्या होता है साथियों? सर्वाभ्याम, सर्वायो सर्वयो सर्वो। एक सौ चौबीसवा क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है तीन नंबर को माना गया है सर्वयो। एक सौ पच्चीस नंबर क्वेश्चन, र वर्ण र वर्ण का उच्चारण स्थान है। तो र का कौन सा उच्चारण स्थान है साथियों? ऋतु रसना मूर्धा इस उत्तर से होगा। तो इसका जो इसका जो सही उत्तर है एक सौ पच्चीसवें का वो चार नंबर हो जाएगा मूर्धा।
आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीस है, सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कारेण सम्मानित है राजस्थान से कविरस्ति। सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कार के द्वारा सम्मानित राजस्थान के कवि है। तो राजस्थान के जो कवि है वो बताने हैं कौन से हैं। तो इसका राइट आंसर साथियों हरिराम आचार्य हो जाएगा, या पद्म शास्त्री, या अंबिका दत्त व्यास, या देवर्षि कलानाथ शास्त्री। कौन सा होगा इसमें से राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर है एक सौ छब्बीस में दो नंबर हो जाएगा पद्म शास्त्री। आगे एक सौ क्वेश्चन नंबर, आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस है, मुहूर्तम ज्वालितम श्रेयो न च धुमायितम। यहाँ रिक्त स्थान पूर्ण, रिक्त स्थान पूर्ण करने के लिए उचित अव्यय चुनना है। तो साथियों इसका राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा एक सौ सत्ताईस में चिरम। मुहूर्तम ज्वालितम श्रेयो न च धुमायितम चिरम। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस है, अव्ययम चित्वा रिक्त स्थान पूर्ति कर्तव्य, यानी अव्यय को चुनकर रिक्त स्थान पूर्ति करनी चाहिए। काव्यामृत रसास्वादन संगम सुजनै सह। तो इसमें एक सौ अट्ठाईसवां जो राइट आंसर है इसका राइट आंसर सह हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस है, मधुछंदा इति गीति माध्यमेन मातृभूर मातृभूभारते वंदना वंदनाम कह कृतवान। तो क्या होगा इसका राइट आंसर साथियों? एक सौ उनतीसवें का तीन नंबर हो जाएगा हरिराम आचार्य। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस है, भट्ट मथुरानाथ शास्त्री की रचना है कौन सी है साथियों? दसकंठवधम, गोविंद वैभवम, पूर्व शाकुंतलम, कल्पलता। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, गोविंद वैभव है वो भट्ट मथुरानाथ शास्त्री की रचना है। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस है, एक सौ इकतीसवां क्वेश्चन है, पद्मिनी रचना का रचनाकार है। तो कौन सा है रचनाकार जो पद्मिनी का रचनाकार है? तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा दो number option Pandit Mohanlal Sharma Pandey. Question number एक सौ बत्तीस है, यत्र कारणस्य भाव किंतु कार्यस्य अभाव है भवति तत्र कह अलंकार है। यानी जहाँ कारण का भाव किंतु कार्य का अभाव होता है वहाँ कौन सा अलंकार होता है वो बताना है। विभावना, अर्थांतरन्यास, विशेषोक्ति, व्यतिरेक। तो इसका एक सौ बत्तीसवां क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, ये हो जाएगा विशेषोक्ति अलंकार। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस है, अथर्ववेद संबंध ब्राह्मणम अस्ति। अथर्ववेद से संबंध जो ब्राह्मण है वो कौन सा है? तो एक सौ तिरपनवा क्वेश्चन बताना है साथियों, सॉरी एक सौ तैंतीसवां क्वेश्चन बताना है, ऐतरेय ब्राह्मण है या शतपथ ब्राह्मण है या पंचविंश ब्राह्मण है या गोपथ ब्राह्मण है। तो साथियों इसका राइट आंसर है एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन का चार नंबर को माना गया है।
गोपथ ब्राह्मण है। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस है, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी रेखांकित पद में प्रत्यय है, तो कौन सा प्रत्यय है? तो साथियों इसका राइट आंसर है वो तीन नंबर को माना है स्त्रीलिंग ये सुन प्रत्यय है एक सौ चौंतीस में। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस है, याच धातु विधिलिंग लकारे प्रथम पुरुष बहुवचने आत्मनेपदे रूपम अस्ति, यानी याच धातु में यानी याच धातु विधिलिंग लकार में प्रथम पुरुष बहुवचन आत्मनेपद में रूप होता है। तो क्या होता है साथियों एक सौ पैंतीसवें में बताना है, ये याचुहु, याचेध्वम, याचनताम, याचेरन। तो एक सौ पैंतीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो चार नंबर को माना है याचेरन। क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस है, मंदाक्रांतावृत्ति प्रतिचरणम क्रमशः यतिर्भवति। मंदाक्रांतावृत्ति में या मंदाक्रांता जो छंद है इसके प्रत्येक चरण में क्रमशः जो यति होती है वह बतानी है साथियों। तो आरपीएससी ने इस क्वेश्चन को अभी तक इसका आंसर नहीं बताया, ना ही डिलीट किया है। इसमें जो स्टार है वो बना हुआ आंसर की में प्रदर्शित हो रहा है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस है, अधोलिखित में कौन सी सूक्ति मेघदूत की है? नीचे जो लिखी गई सूक्ति है इनमें से बतानी है मेघदूत की सूक्ति कौन सी है। तो साथियों एक सौ सैंतीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो चार नंबर को माना है कि ये जो रिक्त है सर वो बहुत ही लघु पूर्णता गौरवाई, ये जो सूक्ति है मेघदूत की सूक्ति है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस, टी गणपति शास्त्री कस्य महाकवि नाटकानि प्राप्तवान? तो साथियों टी गणपति शास्त्री है वो किस महाकवि के नाटक प्राप्त करते हैं? तो साथियों एक सौ अड़तीसवां क्वेश्चन है, इसमें महाकवि महाकवि <clears throat> भास है वो हो जाएंगे कि महाकवि भास की तेरह कृति है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस है, एंगी पर रूपम सूत्रस्य उदाहरणम किम अस्ति? एंगी पर रूपम जो सूत्र है इसका उदाहरण क्या है? तो साथियों उपैति, उपेत है, स्कंदु, उपोसति। तो इसका राइट आंसर है एक सौ उनचालीस का वो हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन, उपोसति, उपधन ओसति। उप अवर्णांत उपसर्ग के बाद में एंग आ जाए तो वहां पर ये एंगी पर रूपम सूत्र से पररूप संधि होगी, उपोस्ति इसका उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस है, जटायु प्राणम त्यक्तवान रेखांकित शुद्ध पदम स्यात्। जटायु यानी प्राण, प्राणम जो शब्द है इसका शुद्ध पद होगा प्राणः, प्राणानि, प्राणान, प्राण है। तो साथियों एक सौ चालीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन तीन नंबर को माना है प्राणान, यानी प्राण शब्द है वो हमेशा बहुवचन में होते हैं, इस प्रकार से यहाँ प्राणान हो गया द्वितीय बहुवचन। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस है, आईसीटी इत्यस्य अस्य कः?
आईसीटी इसका आशय क्या है, मतलब इसका फुल फॉर्म बतानी है आईसीटी। तो साथ ही इकतालीसवें क्वेश्चन की जो एक सौ इकतालीसवां क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो चार नंबर को माना है आरपीएससी ने। तो इसका है information communication technology. Question number एक सौ बयालीस है, भवभूति ही संदर्भे सम्यक कथनम नास्ति। भवभूति के संदर्भ में जो सही कथन नहीं है वो बताना है साथियों। एक सौ बयालीसवां क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन। महावीर चरित्र प्रधान रूप से भगवत भगवान हनुमान का चित्रण है महावीर चरित्र में, ये बात पूर्ण रूप से सही नहीं है भवभूति के संदर्भ में। आगे क्वेश्चन नंबर देखते हैं, मतलब भवभूति के संदर्भ में जो सही है उनको भी देख लें। इनके पिता का नाम नीलकंठ और माता का नाम जातुकर्मणि था। उत्तर रा, उत्तर रामचरितम का कथा सूत्र है वो रामायण के उत्तरकांड से विद्यमान है। भवभूति वस्तुतः शिखरणी छंद को, मतलब भवभूति का जो छंद है वो शिखरणी छंद प्रिय था। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतालीस है। एक सौ बयालीसवें में सम्यक कथन, एक सौ बयालीसवें में जो सम्यक कथन नहीं है उसके संदर्भ में हमने बात की, जो आरपीएससी ने माना है वो एक सौ बयालीसवें में तीन नंबर को माना था। लेकिन अब एक सौ तियालीसवां क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। एसु कतमा व्यवस्था उपागमस्य विशेषता अस्ति सन्ति, मतलब ऐसी कितनी व्यवस्था या उपागम की विशेषता है। तो देखिए इनमें से एक सौ तियालीस में एक है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा अबस है। व्यवस्था प्रणाली उपागम के द्वारा एक निश्चित कार्य संपादित होना चाहिए। अस्य बहव घटका भवन्ति, यानी इसका बहुत ही, इसके बहुत ही घटक है। व्यवस्था का, व्यवस्था घटक के परस्पर आश्रित होते हैं, यानी व्यवस्था और घटक परस्पर आश्रित होते हैं। आगे क्वेश्चन एक सौ चौवालीस है, सांख्य दर्शन के अनुसार महत जायते। सांख्य दर्शन के अनुसार महत है वो कहाँ से उत्पन्न होते हैं या जन्म लेते हैं। तो इसका राइट आंसर प्रकृति, अहंकार, षोडश का गण, पंचभूतानि, इनमें से एक ऑप्शन बताना है। तो इसका राइट आंसर है एक सौ चौवालीसवें क्वेश्चन का दो नंबर राइट ऑप्शन हो जाएगा अहंकार से। सांख्य दर्शन के अनुसार महत है वो अहंकार से जन्म लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस है, कस्यापि कक्षायाः विद्यार्थिनः श्यामपटे शब्द शब्ददृश्यतायां न्यूनता अनुभवं कुर्वन्ति संप्रेषणे ऐसा बाधा कथ्यते। कहने का मतलब ये है किसी भी कक्षा के विद्यार्थी श्यामपट पर शब्द शब्दों को देखकर शब्दों को देखकर न्यूनतम और न्यूनता का अनुभव करते हैं। संप्रेषण में ऐसी बाधा को क्या कहा जाता है? तो साथियों इसका जो राइट आंसर है एक सौ पैंतालीसवें क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, भौतिक बाधा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस है, प्रत्यक्ष प्रत्यक्षम एकम एव प्रमाणम इति स्वीकुर्वन्ति। प्रत्यक्ष ही प्रमाण स्वीकार करता है, तो ये कौन से सिद्धांत के अनुसार है? एक सौ छियालीसवां क्वेश्चन है, दो नंबर ऑप्शन हो जाएगा चारवाक सिद्धांत। एक सौ सैंतालीसवां जो क्वेश्चन है, न योत्स्य इति गोविंद मुक्त्वा आगे रिक्त स्थान बभुआ है। इस वाक्य की रिक्त स्थान पूरी करनी है, यानी रिक्त स्थान पूरा करना है इस वाक्य का। एक सौ उनतालीस का तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा तुष्णिम। न योत्स्य इति गोविंद मुक्तवा तुष्णिम बभुआ है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, सेवा धर्म है परम गहनो योगी नाम अपि अगम्य इति वचनम प्राप्यते। तो ये जो सूक्ति है यह कौन से ग्रंथ से उद्धृत है यह बताना है। एक सौ अड़तालीसवां जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है वो दो नंबर हो जाएगा नीति शतक से। सेवा धर्म है परम गहनो योगी नाम अपि अगम्य है, यह जो वचन है यह नीति शतक से नीति शतक में प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, नीचे लिखे गई प्रत्येक सर्ग में सर्ग के अंतिम श्लोक में श्री शब्द का प्रयोग होता है। यानी जो नीचे लिखे गए प्रत्येक सर्ग के सर्ग के अंत में जो श्लोक होते हैं उनमें श्री शब्द का प्रयोग होता है, वो बताना है कौन सा ग्रंथ है। तो एक सौ उनचासवां जो क्वेश्चन है इसकी बात कर रहे हैं साथियों, इसका राइट आंसर है आरपीसी ने दो नंबर को माना है शिशुपाल वध, जिसके प्रत्येक सर्ग के अंत में अंतिम श्लोक में श्री शब्द का प्रयोग हुआ है। इसको याद रख सकते हो आप, श्री और यहाँ पर शिशुपाल वध, स स स स, इस प्रकार श्री और स, श्री और स, इस प्रकार याद रख सकते हो। क्वेश्चन नंबर एक डेढ़ सौ है, एक सौ पचासवा, नदी शब्द से षष्ठी बहुवचन रूपम अस्ति। नदी शब्द का जो षष्ठी बहुवचन है वो बताना है। तो इसका राइट आंसर है डेढ़ सौ नंबर क्वेश्चन का नदी नाम एक नंबर ऑप्शन है, ये हो जाएगा। तो साथियों हमने अभी तक ये डेढ़ सौ क्वेश्चन है वो कंप्लीट कर लिए हैं और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस वीडियो को अंत तक देखा। तो साथियों आप हमारे अपने YouTube channel smart classes 2.0 में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और साथियों बने रहिए हमारे चैनल के साथ। और चैनल पर और कुछ आप बेहतर जानने के लिए या कुछ चाहने के लिए आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं। तो मिलते हैं साथियों इसी आशा से एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।